Hello everyone, this is Urvashi Rai and I welcome you all on my YouTube channel. आज के इस वीडियो सीरीज़ में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके मैथ्स के कुछ MCQ बेस्ड क्वेश्चंस। सो इस बार आपके जैसे कि आप जानते हैं कि डिस्क्रिप्टिव पैटर्न आपको करना नहीं है, तो आपको लॉन्ग मेथड अप्रोच करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप सिर्फ ट्रिक लगाकर उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं और जो भी आपके MCQ बेस्ड क्वेश्चंस के आंसर्स होंगे उनको टिक कर सकते हैं। तो इस वीडियो सीरीज़ में बेसिकली मैं आपको चैप्टर वाइज हर चैप्टर में जो भी क्वेश्चंस पॉसिबल है MCQ पैटर्न पे उनको डिस्कस करने वाली हूँ और साथ ही साथ उन क्वेश्चंस के ट्रिक्स को बताने वाली हूँ। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो सीरीज़ को from chapter number 1। So the first question is HCF of the given numbers. यहाँ पे हमारे पास तीन टर्म्स दिए हुए हैं और ये तीनों ही टर्म हमें किसी न किसी नंबर के प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट में दिए हुए हैं। हमें एग्जैक्ट नंबर्स नहीं गिवन है, तो ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए हमें एग्जैक्ट नंबर की ज़रूरत भी नहीं होती है। हमें बस जिन तीन टर्म्स का हमें बेसिकली HCF यहाँ पे फाइंड करना है उसके प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट को देखते हुए उनमें हर टर्म का जो स्मॉलेस्ट पावर वाला नंबर है ना उसको सिलेक्ट करना होता है। जैसे यहाँ पे हमारे पास फोर नंबर्स हैं, प्राइम नंबर्स 2, 3, 5, 7। तो इन चारों को देखते हुए, ठीक है, इनमें इन तीनों टर्म्स में आप देखो कि क्या कॉमन है। तो यहाँ पे 2 की पावर 3 है, सेकंड में 2 की पावर 2 है और यहाँ पर 2 की पावर 4 है। तो इन तीनों ही से कॉमन क्या निकल रहा है, 2 की पावर 2। ओके, नेक्स्ट टर्म जो हमें कॉमन मिल रहा है यहाँ है 3 की पावर 2, यहाँ है 3 की पावर 3 और यहाँ है सिर्फ 3। यानी इन तीनों में अगर कॉमन टर्म की बात करें तो वो मिलेगा सिर्फ 3 और लास्ट टर्म जो हमारे पास कॉमन है वो है 5। ठीक, यहाँ पे पावर 2 है, यहाँ पे पावर 3 है, तो हमें स्मॉलेस्ट पावर को देखना है। ठीक है, और 7 जो है वो सिर्फ इस लास्ट वाले टर्म में है, इन दोनों टर्म्स में नहीं है। इसलिए जब हम HCF निकालेंगे तो हम सिर्फ उन्हीं कॉमन टर्म्स को ही लेंगे और उनके प्रोडक्ट को फाइंड कर देंगे। तो इनका HCF हो जाएगा टू टू ज़ा फोर into three into five, that is sixty. So sixty is the answer of this particular question. Clear है? अब अगर इसी क्वेश्चन में आपको HCF की जगह LCM निकालना होता तो हम क्या करते कि जो हमारे पास टर्म्स हैं 2, 3, 5, 7, इन चारों ही टर्म का जो हाईएस्ट पावर वाला टर्म यहाँ पे प्रेजेंट है उसको लेते। तो यहाँ पर 2 की 3 पावर प्रेजेंट है, एक 2 की पावर 3, 2 की पावर 2 और 2 की पावर 4। तो LCM निकालने के लिए जो टर्म हम सेलेक्ट करते हैं वो होता है हाईएस्ट पावर वाला, that is 2 to the power 4। और 3 की बात करते हैं तो यहाँ पे 3 की पावर 3 ये हाईएस्ट टर्म पॉसिबल है, इसको ले लेते। और 5 को सिलेक्ट करते वक्त हम 5 की पावर 3 को सिलेक्ट करते। और साथ ही वो सारे टर्म्स जो एडिशनल होते हैं, भले ही वो किसी के साथ कॉमन ना हो, LCM लेते वक्त हम उस सारे टर्म्स को कंसिडर करते हैं। अब इनको मल्टीप्लाई करके जो भी आपका रिजल्ट आएगा वो आपका LCM होगा। The decimal representation of 11 upon 2 की पावर 3 इंटू 5 will, यहाँ पे हमें बताना है कि जो ये टर्म बेसिकली दिया हुआ है इसका डेसिमल एक्सपेंशन जो भी होगा वो कितने प्लेसेस के बाद टर्मिनेट करेगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो हमें चेक करना होगा, क्योंकि हमारे पास एक ऑप्शन गिवन है नॉट टर्मिनेट, यानी हमें चेक करना होगा कि ये टर्मिनेट कर रहा है या नहीं। तो टर्मिनेट करने के लिए जो हमारा पी बाई क्यू के फॉर्म में रैशनल नंबर होता है उसमें जो क्यू होता है उसको हम चेक कर लेते हैं कि वो इस फॉर्म में होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे एम और एन इनकी वैल्यू 0 भी हो सकती है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये दिया हुआ है टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर वन के फॉर्म में, यानी ये इस फॉर्म में तो है, दैट मीन्स ये टर्मिनेट कर रहा है। अब हमें देखना है कि ये कितने प्लेसेस के बाद टर्मिनेट करेगा। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको अब डेसिमल एक्सपेंशन करके देखने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन है वो उतने ही प्लेसेस के बाद एंड करेगा जितने यहाँ पर हाईएस्ट पॉसिबल पावर है। जैसे यहाँ टू की पावर थ्री है और फाइव की पावर वन है, यहाँ दो टर्म्स है टू और फाइव, इन दोनों ही टर्म्स में से जिस भी टर्म की पावर हाईएस्ट होगी उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, यहाँ टू की पावर थ्री यानी टू की पावर हाईएस्ट है, यहाँ थ्री है ना, यहाँ वन है, तो ये टर्म जो है इसकी पावर हाईएस्ट है और जो भी इसकी हाईएस्ट पावर होगी उतने प्लेसेस बाद इस टर्म का जो डेसिमल एक्सपेंशन होगा वो टर्मिनेट कर जाएगा। ठीक है, अब इंस्टेड ऑफ दिस क्वेश्चन अगर हमसे ये पूछा जाता कि हम इसका डेसिमल एक्सपेंशन कैसे निकालेंगे, मतलब क्या होगा इसका डेसिमल एक्सपेंशन, तो हम क्या करते, तो डेसिमल एक्सपेंशन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, नीचे टू और फाइव का पेयर बनाते हैं। ठीक है, इक्वल पेयर्स होने चाहिए क्योंकि टू और फाइव का जो पेयर होता है वो टेन बनाता है और जितने टेन वाले टर्म्स आएंगे ना उसके बेसिस पर हम डिसाइड करते हैं कि जो हमारा डेसिमल पॉइंट है वो कितने प्लेसेस शिफ्ट होगा। तो यहाँ टू की पावर थ्री है, यहाँ फाइव की पावर वन है, यानी अगर मैं इसे फाइव की पावर टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो नीचे बन जाएगा फाइव की पावर थ्री और यहाँ है टू की पावर थ्री, यानी ओवरऑल मेरे पास बन जाएगा two into five that is ten की पावर थ्री। तो ऊपर वाले टर्म को भी हम फाइव की पावर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा eleven into twenty five upon यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास नीचे टेन की power three. So this will be three seventy five upon ten की पावर थ्री। अब आप इसका डेसिमल एक्सपेंशन भी निकाल कर देख सकते हैं कि ये आ जाएगा zero point three seven five. इसका डेसिमल एक्सपेंशन थ्री प्लेसेस के बाद टर्मिनेट कर रहा है, जिसको हमने डायरेक्टली इस बेसिस पे भी निकाल लिया था कि टू और फाइव में से जिसकी भी पावर हाईएस्ट है और जितनी भी उसके पावर की वैल्यू है उतने प्लेसेस बाद इसका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट कर जाएगा। क्लियर? अब हम देखते हैं हमारा next MCQ. The number in the form of four p plus three where p is a whole number will always be. अब ऐसे क्वेश्चन को बताने का मेरा एम ये है कि अगर हमारे पास कोई टर्म है, ठीक है, कोई नंबर है, उसका फॉर्म गिवन है, नंबर एग्जैक्टली नहीं गिवन है, फॉर्म है, ठीक है, तो ऐसे सारे नंबर जो इस फॉर्म में एक्सप्रेस हो सकते हैं वो सारे नंबर क्या होंगे, क्या वो इवन होंगे, ऑड होंगे, या फिर वो मल्टीपल ऑफ थ्री को रिप्रेजेंट करेंगे। अगर इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ गए तो आप पी जो है यहाँ पर इसकी अलग अलग वैल्यू रख के चेक कर सकते हैं कि क्या आंसर्स आ रहे हैं। यहाँ पे दिया है पी होल नंबर है, यानी हम जीरो से स्टार्ट कर सकते हैं। तो जब हम इसमें p is equal to zero रखेंगे तो हमारे पास ये पहला टर्म तो जीरो हो जाएगा, so this will be three. इसी तरह से आप पी को वन रख के चेक कर लीजिए, this will be four into one plus three that is seven. Again आप पी को टू रख सकते हैं क्योंकि होल नंबर है तो हर बार हम होल नंबर्स को ही रखेंगे। Again this is eleven. Actual में ये क्या होगा, ये वाला टर्म जो है ना ये हमेशा एक इवन नंबर आएगा। फोर के टेबल में सारे टर्म्स जो आते हैं वो इवन होते हैं, तो यहाँ जो भी टर्म आएगा वो इवन आएगा, यहाँ ऑड है, और हमेशा जब इवन और ऑड नंबर्स का सम होता है तो वो एक ऑड ही नंबर आता है।
The product of two consecutive natural numbers is always, अगर दो कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर को ले लिया जाए और उसका प्रोडक्ट निकाला जाए तो वो क्या आएगा। हम कोई भी दो नेचुरल नंबर ले लेते हैं, जैसे वन और टू हो गया, ये कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर है, टू थ्री हो गया, थ्री फोर हो गया। इसी तरह से आप कोई भी हाईएस्ट नंबर ले सकते हो, जैसे इलेवन ट्वेल्व हो गया, फोर्टीन फिफ्टीन हो गया। इन सारे ही नंबर्स का जब आप प्रोडक्ट निकालोगे तो देखो क्या आएगा, one into two two, two into three six, three into four twelve, eleven into twelve one thirty two. Clear. इसी तरह से आप फोर्टीन और फिफ्टीन को भी मल्टीप्लाई करोगे तो you will get the result as two hundred ten. Clear. तो इन क्वेश्चंस में आप क्या कर सकते हो कि अगर आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है तो आप इस तरह से अलग-अलग केसेस लेके निकाल सकते हो। इसके बेसिस पे आप चेक कर सकते हैं कि आपका आंसर क्या होगा। So the answer is even number. The least number that is divisible by all the numbers from one to five is, हमें वो लिस्ट नंबर बताना है, यानी यहाँ जो नंबर्स गिवन है उसमें से सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा जो वन से लेकर के फाइव तक के सारे नंबर से डिविजिबल हो जाए। तो पहले बात करते हैं फाइव की, ठीक है। अब ऐसे क्वेश्चंस में आप ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हो। अगर हम फाइव को लेंगे तो देखो वन से लेकर के फाइव तक में वन टू थ्री फोर फाइव आता है, ठीक। अब ये वन से तो डिवाइड हो जाएगा पर टू से थ्री से नहीं होगा, यानी ये ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। अब हम अगर हमारा ऑप्शन बी चेक करें तो ये वन से भी डिवाइड होता है, सिक्सटी टू से भी डिवाइड होता है, इसके फैक्टर्स होते हैं ना, वन टू से भी डिवाइड होता है, थ्री से भी डिवाइड हो जाएगा, फोर से भी हो जाएगा और फाइव से भी हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक। बट फॉर, अ, मतलब कि हमारे क्वेश्चन में कोई गलती ना हो, बाकी से भी चेक कर लेते हैं। ये ट्वेंटी वन से हो जाएगा, टू से हो जाएगा, फोर से हो जाएगा, फाइव से हो जाएगा, पर ये थ्री से नहीं होगा। इसी तरह से हंड्रेड भी थ्री से नहीं होगा। क्लियर। तो ये दोनों ऑप्शंस तो एलिमिनेट हो गए। तो ऐसे क्वेश्चन में अगर आपको कन्फ्यूज़न हो तो आप अपने, अ, ऑप्शंस को भी एलिमिनेट करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, option number C, that is sixty. Clear है ये क्वेश्चन। अब हम देखते हैं हमारा next question. If two positive integers a and b can be expressed as, दो पॉजिटिव नंबर दिया है, एक है a that is in the form of x y cube, b it is in the form of x to the power four y square into z. अब हमें क्या करना है कि हमें पता है कि एक्स और वाई प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर है यानी कि इनके बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर तो है नहीं, यानी ये जो ए है ये इसके प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट में एक्सप्रेस्ड है, उसी तरह से बी भी एक्सप्रेस्ड है। अब हमें इन दोनों ही टर्म्स का एलसीएम फाइंड करना है, ठीक है। तो हमने देखा हुआ है कि जब इस तरह के टर्म्स में हम एलसीएम फाइंड करते हैं तो हमारे पास जो भी डिफरेंट वैल्यूज़ होती है ना, जो भी यहाँ पे प्राइम नंबर्स होते हैं, जैसे कि यहाँ पर एक्स वाई जेड, ये क्या है, प्राइम नंबर्स है, ठीक है। तो इन नंबर्स का जो हाईएस्ट पावर वाला टर्म होता है उसको हम सेलेक्ट करते हैं एलसीएम निकालते वक्त। तो यहाँ एक्स की दो पावर पॉसिबल है, वन और फोर, तो फोर हाईएस्ट है इसलिए हम इसको ले लेंगे एलसीएम निकालते वक्त। उसी तरह से वाई वाले में हम वाई क्यूब ले लेंगे और जेड वाले में एक ही टर्म है इसलिए हम यहाँ पर जेड ले लेंगे। तो ये हो जाएगा हमारा answer, that is option number D. N square minus one is divisible by eight if n is, यहाँ पे हमें दिया है कि ये एक टर्म है, ठीक है, एन स्क्वायर माइनस वन यानी ये कोई टर्म है जो इस फॉर्म में एक्सप्रेस्ड है, ये एट से कब डिविजिबल होगा ये हमें बताना है। तो हमारे पास यहाँ चार ऑप्शन हैं, हम एक एक करके सारे ऑप्शंस को रख लेते हैं।
अगर ये एन एक इंटीजर होगा, ठीक है, अब हम कोई भी इंटीजर ले लेते हैं, जैसे हम टू ले लेते हैं, ठीक है, टू एक इंटीजर है, तो अगर हम टू को रख लेंगे तो ये हो जाएगा टू स्क्वायर माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा टू की पावर टू यानी four minus one that is three, तो थ्री तो एट से नहीं डिवाइड होगा, यानी ये ऑप्शन गलत है। अ नेचुरल नंबर, अगर हम कोई भी नेचुरल नंबर ले लेते हैं, ये टू भी तो एक नेचुरल ही नंबर था, तो ये डिवाइड तो हो नहीं रहा है, तो ये भी गलत। ऑड इंटीजर रख के देखें अगर, तो three square minus one, so it is nine minus one that is eight, तो एट तो एट से डिवाइड हो जाएगा। अब हम और नंबर्स रख के देख सकते हैं, ये भी नहीं होगा हमारा, क्योंकि ये जो इवन इंटीजर की बात है, हमने जो शुरू में इंटीजर लिया है ये एक इवन ही इंटीजर है। अब हमारे पास सिर्फ ऑड का केस बचता है, तो हम दो चार और एग्जाम्पल लेकर देख लेते हैं कि क्या ये ऑप्शन हर केस में सेटिस्फाई हो रहा है, तो फोर्टी एट भी डिवाइड हो जाएगा। इसी तरह से अगर आप ऑड नंबर्स रखते जाओगे तो आप देखोगे कि ऑड नंबर रखने पे जो भी इस फॉर्म का आंसर आएगा ना, वो हर बार एट से डिवाइड होगा। Clear? For some integer m, every integer of the form. अब हमारे पास कोई भी एक इंटीजर दिया हुआ है ठीक, ये क्या है हमें कुछ नहीं पता, हमें सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन दी गई है कि ये एक इंटीजर है, ठीक है। अब हमें बताना है कि अगर ये एक नंबर है तो अगर ये इवन इंटीजर होता तो इसका फॉर्म क्या होता, ठीक है। मतलब अगर हमारे पास एम कोई नंबर है और हमें इससे इवन नंबर बता बनाना है तो हम क्या करेंगे। तो अगर इंटीजर की बात करें तो ये वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, ठीक है। तो ये इवन इंटीजर को तो रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, ये इवन ऑड कुछ भी हो सकता है। अब अगर हम एम प्लस वन लेते हैं, ठीक, तो अगर हम वन रखते हैं एम प्लस वन में तो ये हो जाएगा one plus one that is two, ठीक है, यहाँ तो इवन आ रहा है, लेकिन अगर टू प्लस वन करेंगे तो थ्री आ जाएगा, यानी ये एम प्लस वन भी ऐसा नंबर नहीं है जो इवन नंबर्स को रिप्रेजेंट करे। अब हम देखते हैं टू एम, तो टू एम जो है वो बेसिकली टू से मल्टीप्लाई हो रहा है और टू से हम इवन नंबर को मल्टीप्लाई करें या फिर टू से हम ऑड नंबर को मल्टीप्लाई करें, मतलब यहाँ पर ऑड और यहाँ पर इवन, किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करें, जो नंबर आता है वो हमेशा एक इवन नंबर आता है। दैट मीन्स ये जो टू एम है ये हर बार इवन इंटीजर को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक। और बात करते हैं अब लास्ट ऑप्शन की, तो ये जो लास्ट ऑप्शन है हमारा टू एम प्लस वन, ये क्या है, ये एक ऑड नंबर का फॉर्म है, यानी एम की वैल्यू आप यहाँ पर ऑड रख लो दैट इज़ वन, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी two into one plus one, ठीक है, this will be two plus one three. और अगर आप यहाँ पे इवन नंबर रखते हो तब भी ये जो नंबर है ये हम एक ऑड नंबर ही मिलेगा, यानी ये जो है ये लास्ट वाला ये एक ऑड नंबर का फॉर्म है, ठीक है। इस क्वेश्चन में इंस्टेड ऑफ इवन अगर आपका ऑड नंबर पूछा जाता तो आपका आंसर ये हो जाता। अब हम देखते हैं हमारा next question, the LCM and HCF of two rational numbers are equal. दो रैशनल नंबर्स हमारे पास, मान लेते हैं एक है ए और एक है बी, उसका जो एलसीएम और एचसीएफ है ना वो इक्वल है, ठीक है, जो भी इनका एलसीएम एचसीएफ आया होगा वो इक्वल है। तो हमें बताना है कि नंबर्स के बीच में क्या रिलेशन होगा। तो एक आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा कि एलसीएम और एचसीएफ का जो प्रोडक्ट होता है वो नंबर्स के प्रोडक्ट के इक्वल होता है। अब हम मान लेते हैं कि इनका जो एलसीएम और एचसीएफ है वो है एक्स, तो ये हो जाएगा x into x is equal to a b, ठीक। So a b is equal to x square. तो ये दोनों नंबर्स का जो प्रोडक्ट है ना वो बेसिकली एक टर्म का स्क्वायर है, ठीक। तो ये कब ये पॉसिबल है कि ये एक्स का स्क्वायर होगा, जब ये दोनों टर्म्स इक्वल होंगे तभी हम कहेंगे कि ये किसी और नंबर के स्क्वायर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना। ये एक्स स्क्वायर कब आएगा, जब ये एक्स टू एक्स होगा। So that means the numbers are equal in this case. Clear? अब देखते हैं next question. The smallest rational number by which one by three should be multiplied so that its decimal expansion terminates after one place of decimal. यहाँ पर वन बाई थ्री को हम इन ऑप्शंस में से किस ऑप्शन से जो स्मॉलेस्ट हो उससे मल्टीप्लाई करें जिससे कि इसका डेसिमल एक्सपेंशन एक प्लेस के बाद क्या हो जाए, टर्मिनेट कर जाए। तो एक प्लेस पे टर्मिनेट होने के लिए ना नीचे टेन की ज़रूरत है, ठीक है। यानी हमें जो यहाँ पर टू की पावर होगी, ठीक, वो वन होनी चाहिए और फाइव की भी पावर वन होनी चाहिए। मैंने आपको बताया था कि जो भी नीचे टू और फाइव का टर्म रहेगा उसकी जो हाईएस्ट पावर होगी उतने प्लेस बाद वो टर्मिनेट कर जाएगा। तो टू की पावर वन होने का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर नीचे में टेन होना चाहिए, यानी इस वन बाई थ्री को हमें किसी ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है कि नीचे टेन आ जाए, ठीक। और हमें ये भी पता है कि अगर नीचे टू और फाइव यानी इस क्यूब में टू और फाइव की जगह कोई भी एक्स्ट्रा नंबर अगर बचता है तो वो टर्मिनेट नहीं करता है, तो ये टर्मिनेट कर जाए, इसलिए इसका जो फॉर्म होता है क्यू का फॉर्म वो होता है टू की पावर एम इंटू फाइव की पावर एन। यहाँ कोई भी और प्राइम फैक्टर नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो हमारा एम क्या है कि हम इस थ्री को हटा दें और नीचे टेन ले आएँ। तो ऐसा एक ही ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है थ्री बाई टेन। इससे जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री कैंसिल हो जाएगा और ये आ जाएगा वन बाई टेन। अब इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन होगा वो वन प्लेस बाद टर्मिनेट कर जाएगा। क्लियर है? तो ये थे चैप्टर वन के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जिनको आज की क्लास में हमने डिस्कस कर लिया है। हमारा एम है कि हमारा स्कोर आ जाए फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी। उसके लिए हम इसी तरह के ट्रिक्स बेस्ड क्वेश्चंस को करते रहेंगे। आगे के क्लासेस में हम इसी तरह बाकी सारे चैप्टर्स के भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो वीडियो सीरीज़ को फॉलो कीजिए, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.